हलो फ्रेंड वालकेब टुश्रिया मार्केट लाई मेरा नाम है सागर और आज किपने सेडिये में मैं आपसे बात करने वाला हूँ TCS और SCL Tech के नतीजों के बारे में दूस्तो आज साम को TCS और SCL Tech ने अपने नतीजे पेश कर दिये हैं और कैसे रहें नतीजे और क्या असर होगा इन नतीजों का शोमवार को जब मार्केट खुलेंगे और कितनी तेजी या मंदी के साथ शेयर में सुरुआत हो सकती है देखने वाली तो दोस्तो क्या है लेवल्स और टार्गेट और किस तरीके के नतीजे इन लोगों ने पेश किये एक के बाद एक मैं आपको हर एक चीज़ बताने की इस वीडियो को पुरी कोशिश करूँगा दोस्तो ये वीडियो सुरु से लास्त अग्रो देखिएगा आपको नतीजे और सारी सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है तो चले दोस्तो सुरात करते हैं अपने इस वीडियो की और बात करते हैं सबसे पहले टीसेस के नतीजे पेश किये हैं वहाँ पर अगर हम सबसे पहले प्रॉफिट की बात करते हैं तो जो प्रॉफिट निकल क से कम प्रोफिट आता हूँ नजर आ रहा है लेकिन बात करें यहां पर रेवेन्यू की तो रेवेन्यू 49,854 करोड रुपे निकल के आया है यहां पर रेवेन्यू के आकड़े की उमीद थी 49,870 करोड रुपे तो रेवेन्यू में भी कुछ गिरावत अनमान से कम देखने को म अबिटा मार्जिन की बात किया है तो अबिटा मार्जिन भी बढ़ती हूँ दिखाई दे रही है 25% अबिटा मार्जिन निकल के आ रही है जहां पर 24% के अबिटा मार्जिन का यहां पर अनुमान लगया गया था साथी साथ अगर मैं आपसे बात करो तो constant currency revenue growth की तो यहां प constant currency revenue growth 6.8% पे आती हुई दिखाई दे रही है आईटी services attrition rate की अगर बात कर तो 12.2% यहां पर IT service attrition rate निकल के आ रहा है और जो समसे important आखड़ा जो मार्केट देखना चाहता है वो है dollar revenue का तो dollar revenue का आखड़ा जो आ रहा है 558.26 करोड डॉलर का यहां पर expectation लगाई जा रहा थी 569.27 करोड की तो दोस्तों यहां dollar revenue में भी कुछ गिरावाट देखने को मिल रही है यहां पर TCS ने 5 रुपए पर share के dividend का एलान किया है जिसकी record date है 25 जनवरी तक की यहने की 25 जनवरी से पहले आपके account में गशेयर है तो आपको 5 रुपए पर 30 शेयर के dividend मिलेगा और यह dividend को जो payout होगा वो आएगा 31 जनवरी के दिन तो दोस्तों यहां पर on the face of it नतीजे flat नजर आ रहे हैं ज्यादा कोई खास उत्सार नतीजों में TCS के देखने को नहीं मिला है on the line face of it यहां पर बोला जाए तो flat नतीजे यहां पर TCS ने पेश किये हैं लेकिन अगर अब हम बात कर अगले नतीजे की यहां पर नतीजे थोड़े अच्छे नजर आ रहे हैं यहां पर जो profit का आकड़ा है 3037 करोड़ रुपए निकल के आ रहा है जहां पर अनुमान लगाया जाता 2796 करोड़ रुपए का तो अनुमान से बहुत ही बहतरिन profit यहां पर अच्छे ने पेश किये ह यहां पर revenue के अगर आकड़े की बात की जाए तो 18135 करोड़ का आकड़ा revenue में आता हुआ दिखाई दे रहे हैं जहां पर 18169 करोड़ की अनुमान लगाई गई थी तो revenue आसपास ही देखने को मिल रहे हैं लेकिन EBITDA की अगर बात की जाए तो दोस्तों यहां EBITDA 3670 करोड़ का EBITDA निकल के आया है और EBITDA margin में भी थोड़ी बढ़त देखने को मिली है जो की अनुमान था उससे अच्छा EBITDA यहां पर निकलने आया है 98.6 का नुमान था और यहां पर निकल के आया है 20.2% का EBITDA तो उससे है EBITDA margin भी अच्छी है constant currency revenue growth यहां पर 2.1% निकल के आ रही है साथी साथ दोस्तों यहां पर इन्होंने 2020 का lower end का guidance बढ़ाया है जो की बढ़ा के 15% से बढ़ा के 16% यहां पर कर दिया है तो दोस्तों यहां पर 2020 के लिए इन्होंने lower end guidance भी बढ़ा दिया है साथी साथ यहां पर EBITDA margin का जो guidance है उसको भी यहां पर बढ़ाया है और 15% से हैं साथी साथ यहां पर टोटल दो क्लाइंट जो की 10 क्रोर डॉलर से ज़्यादा के हैं वो एडिशन हुए इस क्वाटर में तो दो तो यहां पर जो एसे टेक के जो नतीजे हैं वो अच्छे नजर आ रहे हैं और हो सकता है कि जब मार्केट खुले तो यहां पर तीन से करशन के गिरावट के साथ भी साहीब शुरूरा देखने को मिल सकते यहां पर लिए वीडियो अच्छा लगाँ तो इस वीडियो को लाइक की जगाए अपने दूस्तों के साथ और अबी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा क्योंकि इसी तरीके के और भी latest information वीडियो आपके लिए मिलाता रहोंगा मैं आप से मिलत अपने next वीडियो में तो पिकले goodbye and thank you